कुछ लोग तो खाना खाने के बाद हाजमोला को खाना पचाने के लिए खाते हैं पर हम तो हाजमोला सुवाद के लिए खाते हैं कल ही हमारे घर हाजमोला खतम हुई तो मचिंटू की दुकान से और ले आई घर आकर देखा तो देखा में चाची आ रखी थी वो बोल रही थी मुझे भी कोई बर्फ का गोला बना कर खिलाओ मैंने बोला हाँ जी जरूर पर कौन सा गोला खिलाओं मेरे हाथ में थी हाज मोला तो दिमाग ने का हाज मोला बर्फ का गोला खिलाते हैं इसी बाद पर एक लाइक तो बनता है मैंने हाजमोला कुट्टी और थोड़ी सी चिनी गोली और जमने के लिए फ्रीज में लगा दी चाची अगले दिन सुबह फिर बोली कहां है तरह बर्फ का गोला मैंने फ्रीज से हाजमोला वाली बर्फ निकाली और बना दिया गोला